नीतीश कुमार के बेटे निशांत क्या बनेंगे मुख्यमंत्री? क्या नीतीश कुमार की राजनीति को निशांत बढ़ाएंगे आगे? आखिर कहां है और क्या करते हैं निशांत? नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. वैसे तो पूरे हिंदुस्तान में ही वंशवाद की राजनीति अपनी पराकाष्ठा पर है, लेकिन बिहार की राजनीति का परिवारवाद हमेशा से ही सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना रहता है। LokJanshaktiParty के संयोजक Ram Vilas Paswan ने जहां यह खुला ऐलान कर दिया कि अब उनके बेटे Chirag Paswan ही लोजपा के कर्ता धर्ता होंगे, वहीं पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव के दोनों बेटे Tej Pratap और Tejashwi 2015 में जीती महागठबंधन के cabinet में Tej Pratap स्वास्थ्य मंत्री बने, तो वहीं Lalu Yadav के छोटे बेटे TejashwiYadav Bihar के उप मुख्यमंत्री रह चुके हैं और अब 2020 विधानसभा चुनाव में राजद के मुख्यमंत्री उम्मीदवार हैं। लेकिन लगातार 15 सालों से बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे नीतीश कुमार के बेटे बिहार की राजनीति और सत्ता की छिना-झपटी में कहीं दिखाई नहीं देते। नीतीश कुमार के इकलौते बेटे Nishant Kumar Bihar के लिए किसी मिस्ट्री से कम नहीं है। बिहार के इतने बड़े नेता के बेटे होने के बावजूद वह लाइमलाइट से दूर ही रहते हैं। आज जहां सभी युवा सोशल मीडिया पर व्यस्त हैं, वहीं मुख्यमंत्री के Nishant Kumar का एक छोटा सा वीडियो भी सोशल मीडिया पर आपको खोजने से नहीं मिलेगा। नीतीश कुमार की पार्टी जदयू में इस बात पर विचार विमर्श चल रहा है कि नीतीश कुमार के बाद जदयू का नेता कौन होगा। उसी समय नीतीश कुमार के बेटे निशांत यह ऐलान कर देते हैं कि वह राजनीति में नहीं आएंगे। जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना। नीतीश कुमार के बेटे Nishant Kumar ने यह साफ कर दिया है कि उन्हें राजनीति का कोई ज्ञान नहीं और ना ही उन्हें राजनीति में कोई दिलचस्पी है। वो अपने जीवन अध्यात्म की तरफ ले जाना चाहते हैं। Nishant Kumar के इस बयान के बाद यह साफ हो गया है कि नीतीश कुमार के पिता कविराज राम लखन सिंह से शुरू हुई उनके परिवार की यह सामाजिक और राजनीतिक यात्रा नीतीश कुमार के बाद समाप्त हो जाएगी। नीतीश कुमार के पिता और निशांत के दादाजी कविराज राम लखन सिंह एक स्वतंत्रता सेनानी थे और आधुनिक बिहार के संस्थापकों में से एक महान गांधीवादी बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिन्हा के बहुत करीब थे। नीतीश कुमार के बेटे निशांत का जन्म 20 जुलाई 1975 को हुआ था। बीआईटी मिश्रा से निशांत ने इंजीनियरिंग में स्नातक किया है। निशांत भले ही राजनीति में नहीं है, लेकिन चल अचल संपत्ति के मामले में वो अपने पिता से बहुत आगे हैं। 2019 के रिपोर्ट के अनुसार नीतीश कुमार की कुल चल अचल संपत्ति जहां 56 लाख रुपए है, वहीं उनके इकलौते बेटे निशांत की चल अचल संपत्ति नीतीश कुमार से 4 गुना ज्यादा 2 करोड़ 70 लाख रुपए है। निशांत मीडिया से बात नहीं करते, वो किसी सामाजिक कार्यक्रम में भी जाना पसंद नहीं करते और ना ही पिता के साथ किसी राजनीतिक रैली में ही शामिल होते हैं। एक तरफ जहां उनके पिता नीतीश कुमार अपने विरोधियों पर कटाक्ष कर उनकी बोलती बंद करा देते हैं, वहीं इसके ठीक उलट उनके बेटे निशांत शांत रहते हैं और राजनीतिक शोरगुल से दूर रहना ही पसंद करते हैं।
आज जबकि परिवारवाद की बात बेमानी हो चुकी है और छोटे बड़े हर नेता की अगली पीढ़ी स्वयं को राजनीति में स्थापित करने में लगी है, ऐसे में राष्ट्रीय कद के एक नेता जो किसी सत्ताधारी दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष और लगातार 15 सालों से बिहार जैसे राज्य के मुख्यमंत्री हो, उसका पुत्र यह कहे कि उनकी राजनीति में जाने की कोई इच्छा नहीं है, तो आज के समय में इस पर यकीन करना थोड़ा कठिन हो जाता है। लेकिन हम ढूंढे तो अवसरवाद की पराकाष्ठा के दौर में भी अपवाद मिल जाते हैं। जी हाँ, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इकलौते बेटे Nishant Kumar ऐसे ही एक अपवाद हैं। बिहार से जुड़ी खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।